गुरुर्देवो महेश्वरा गुरुर्साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्रीगुरुवे नमः।
सभी दोस्तों को मेरी तरफ से राधे राधे। दोस्तों, हमने अपने पिछले वीडियो में बताया था कि पितृदोष दूर करने का एकमात्र तरीका है। वो तरीका क्या हैगा कि हमारे घर का जो वरिष्ठ सदस्य है, यानी जो बड़ा सदस्य है, जो घर का सबसे बड़ा है, वो गया जी जाए और गया जी में जाकर पिंडदान करे, क्योंकि गया जी का महत्व बहुत ज़्यादा माना गया है। कारण भगवान राम ने अपने पिता दशरथ का पिंडदान गया जी में किया था। तो कहते ना, एकमात्र उपाय कहिए, पितृदोष का तरीका कहिए कि गया जी जाना ही जाना चाहिए। अब किसी कारणवश लोग गया जी नहीं जा पाते हैं, तो वो क्या करें? सबसे पहले अपने पूर्वजों की तस्वीर को अपने घर की दक्षिण दिशा में लगभग अपनी हाइट से, जो अपनी हाइट है उससे ऊंचे स्थान पर लगा दें। अब दक्षिण दिशा का अर्थ भी समझ लीजिए, क्योंकि कई लोग इसमें बड़े भ्रमित रहते हैं। हमारा चेहरा दक्षिण दिशा की तरफ होगा और पूर्वजों की जो तस्वीर होगी उनका चेहरा उत्तर दिशा की तरफ होगा। तो पूर्वजों की तस्वीर को दक्षिण दिशा में लगा दें। तस्वीर के ऊपर एक आर्टिफिशियल माला या तुलसी की माला चढ़ा दें। इसके साथ प्रतिदिन जो भी हम पूजा पाठ करते हैं वो पूजा पाठ करने के उपरांत तस्वीर के आगे जाएं, हाथ जोड़ें, अपने पूर्वजों से अपनी गलतियों के लिए क्षमा याचना मांगें और सुखी जीवन के लिए प्रार्थना करें। और भूल से भी क्या नहीं करना है, भूल से भी ये नहीं करना है कि आपको ताज़े फूल की माला चढ़ाएंगे या ताज़े फूल चढ़ाएंगे, कोई प्रसाद वगैरह खाने पीने का सामान रखेंगे, कोई दिया बत्ती, अगरबत्ती या किसी भी प्रकार की अग्नि हम उनके आगे दिखाएंगे, ऐसा नहीं करेंगे भूल से भी। करना क्या आएगा, एक मिट्टी की गुल्लक ले लीजिए। मिट्टी की गुल्लक के ऊपर आप सफ़ेद कागज़ पर लिख दीजिए हमारे पूर्वज को समर्पित या हमारे पूर्वजों को अर्पित, और उसको मिट्टी की गुल्लक पर चिपका दीजिए टेप से। उस गुल्लक को घर के दक्षिण दिशा में कहीं रख दीजिए और प्रतिदिन उसमें एक रुपये का सिक्का, दो रुपये का सिक्का, पाँच का सिक्का, दस का सिक्का या कोई भी पैसा, इसको ऐसा कह लो कि जो हम लोग भोजन करते हैं, खाना खाते हैं, तो हम अपने पूर्वजों के नाम का एक अंश निकालते हैं और प्रतिदिन उसमें डालते हैं। अब हम उस गुल्लक का क्या करेंगे? उस गुल्लक को पितृपक्ष की अमावस्या को, या अगर आपको तिथि मालूम है तो उस तिथि को, उस गुल्लक को फोड़कर उसमें जो भी पैसा निकलेगा उसमें चाहे तो हम और भी मिला सकते हैं।
और उसके तीन हिस्से करते हैं। जैसे मान लेते हैं उसमें तीन सौ रुपये इकट्ठे होते हैं, तो हम क्या करेंगे, सौ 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 तीन हिस्से करेंगे। एक हिस्सा गाय का, यानी सौ रुपये का हम गाय के लिए चारा लाएंगे, हरा चारा, और गाय को खिलाएंगे। सौ रुपये हम गरीबों को किसी रूप में देंगे, उनको जो भी होगा हम खिलाएंगे पिलाएंगे, और सौ रुपये हम मंदिर में दान करेंगे। ऐसा करने पर निश्चित रूप से हमारे पितृ हमसे प्रसन्न होते हैं। अब गुल्लक फूट गई, आगे क्या करना है, इसको हम कहते हैं उस उपाय को पूरी ज़िंदगी करते ही रहिए, चाहे आप गया जी हो आए या नहीं हो के आए। दीपावली के एक दिन पहले, जिसको हम लोग छोटी दीपावली कहते हैं, उस दिन क्या करेंगे, हम फिर एक गुल्लक लाएंगे और फिर इस प्रक्रिया को आरंभ करके अगली पितृपक्ष की अमावस्या को गुल्लक को फोड़कर वही अपनाएंगे। इसके साथ प्रत्येक अमावस्या को हम थोड़ा सा गुड़, खिचड़ी, खिचड़ी रॉ मटेरियल कच्चा यानी चावल और काली वाली दाल, उड़द की दाल जिसे कहते हैं हम, और साथ में दक्षिणा मंदिर में जाके वेद पाठी ब्राह्मण को दान करेंगे। प्रत्येक अमावस्या को क्या करेंगे, हम अपने घर के मुख्य द्वार पर दोनों तरफ दो तिल के तेल के दिए जलाएंगे, उनकी अग्नि दक्षिण दिशा की तरफ होगी, ये विशेष ध्यान रखना है। इसके साथ साथ प्रत्येक रविवार को जहां हमारा पानी पीने का स्थान होता है, जैसे कई लोगों के घर में आज आरओ लगेगा तो आरओ में भी पानी स्टोर होता है, या किसी भी बर्तन में पानी जहां स्टोर करते हैं, वहां पर हम एक तिल के तेल का दिया प्रत्येक रविवार को जलाएंगे। अगर आपकी परेशानियां बहुत ज़्यादा आ रही हैं और आप गया जी नहीं होके आ पाए तो क्या करेंगे, कोई भी पीपल का पेड़, सबसे पहले तो हम ऐसी जगह देखेंगे कि कोई धर्म स्थान होता है, वहाँ पर जो पीपल का पेड़ लगा है उसको प्राथमिकता देंगे। वो नहीं मिलता है तो कोई भी पीपल का पेड़, पीपल के पेड़ के चारों तरफ जो चबूतरा बनता है वो एक चबूतरे का निर्माण हम कराएंगे, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि वृक्षों में मैं पीपल हूँ। तो साक्षात कहते हैं ना कि स्वयं भगवान विराजमान है। जब भी हम ऐसा करते हैं तो हमारे पितृ हमसे अत्यधिक प्रसन्न होते हैं। इसके साथ साथ एक ऐसा उपाय कि इस उपाय को आप ज़रूर करिए। उपाय क्या है, इसको ज़रूर नोट कर लीजिए। कोई भी निर्माणाधीन धर्म स्थान, यानी किसी मंदिर का निर्माण हो रहा हो, वहाँ पर आप जाइए, जो रेता होती है जिसको बजरी बोलते हैं, उस बजरी को सामने जाकर किसी भी अमावस्या को, अगर अमावस्या हो तो बहुत अच्छा होगा, अन्यथा किसी भी दिन, किसी भी अमावस्या को जाकर उस बजरी को हम अपनी सुविधा अनुसार दान करेंगे और सामने ही उस मंदिर की दीवारों पर लगवाएंगे। तो आप कल्पना कीजिए कि जब मंदिर का निर्माण हो जाएगा, आपने बजरी वहाँ पर लगवाई हुई है, जब मंदिर प्रांगण में भजन कीर्तन घंटा बज रहा होगा, आरती हो रही होगी, तो कहते हैं ना कि उसका लाभ आपको सर्वाधिक मिलेगा ही मिलेगा। तो दोस्तों ये छोटे-छोटे उपाय हैं, ज़रूरी नहीं कि हम पितृदोष में ही ये उपाय करें, ये उपाय हम कभी भी कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिए। प्रत्येक वीडियो आपको समय पर प्राप्त होता रहेगा। एक बात और कहना चाहेंगे आप लोगों से कि राधे राधे ज़रूर लिखा करिए और साथ में ऐसे वो लोग जिनको अपनी जन्मतिथि नहीं पता है या जिनको अपने जन्म के समय में कहते हैं ना कन्फ्यूज़न है, नहीं पता है, अगर ऐसे लोग कुंडली का विश्लेषण कराना चाहते हैं तो वो नीचे लिखे हुए नंबर पर हमसे संपर्क कर सकते हैं। अगले वीडियो के लिए आप हमारे संग बने रहिए। तब तक के लिए राधे राधे, जय हिंद।